निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए आदर्श आचार संहिता में नए बिंदु शामिल करने के बाद चुनाव प्रक्रिया से जुड़े अधिकारियों को उनसे परिचित कराने के लिए होने वाले तीन चरणों में प्रशिक्षण कार्यक्रम के पहले चरण भोपाल में बुधवार को परंपरा के मुताबिक दीप प्रज्वलन के साथ शुरू हुआ। तीन दिन तक चलने वाले प्रशिक्षण कार्यक्रम में राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी जयदीप गोविंद, चुनाव आयोग के प्रशिक्षण महानिदेशक आशीष श्रीवास्तव और सचिन एन एन बुटोलिया ने 16 जिलों से आए चुनाव अधिकारियों को महत्वपूर्ण टिप्स दिए। उन्होंने चुनाव आयोग द्वारा प्रशिक्षित 27 मास्टर ट्रेनरों द्वारा चुनावी अधिकारियों को मतदाताओं को प्रलोभन से बचाने, मतदान केंद्र तक लाने और उम्मीदवारों के चुनावी खर्च पर नजर रखने के तरीके बताए। उन्होंने आगामी चुनाव में अति संवेदनशील केंद्रों में सीसीटीवी कैमरे लगाने और राज्य के सभी साढ़े चार करोड़ मतदाताओं को मतदाता पर्ची देने को कहा ताकि फर्जी मतदान न हो सके।
मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय द्वारा की जाएँगी। चुनाव आयोग के निर्देशानुसार एक तो जो वल्नरेबल और सेंसिटिव बूथ हैं, उसमें सीसीटीवी कैमरा लगाने की बात है। दूसरा, वोटर स्लिप प्रत्येक साढ़े चार करोड़ मतदाताओं को पहुंचाई जाएगी, जिससे उनको स्पष्ट रहे कि वोटर लिस्ट में उनका नाम कहाँ है।
चुनाव आयोग से आए प्रशिक्षण महानिदेशक आशीष श्रीवास्तव और सचिन एन एन बुटोलिया ने भी प्रशिक्षण कार्यक्रम को सफल चुनाव संचालन की पहली सीढ़ी बताते हुए प्रशिक्षणार्थियों से तीन दिन के दौरान ज्यादा से ज्यादा जानकारियाँ हासिल करने की नसीहत दी। उन्होंने चुनावी प्रक्रिया से जुड़े अधिकारियों से निचले स्टाफ को भी आचार संहिता के पालन करने के लिए प्रशिक्षित करने के निर्देश दिए और पेड न्यूज को नई चुनावी समस्या बताते हुए इससे निपटने के गुर सिखाए।
तैयारी करना और पर्सनल मैनेजमेंट और जो व्यक्ति चुनाव का क्रियान्वयन करवा रहे हैं, जो शासकीय अमला है और जो दूसरे स्टेक होल्डर्स भी हैं, जिसमें कि मतदाता स्वयं हैं, पॉलिटिकल एक्टर्स हैं, हर प्रकार के, उनको अपडेटेड नॉलेज और अपडेटेड स्किल्स और उनको सही तरीके से हर सही समय पे इन्वॉल्व करके रखना।
तीन दिन तक चलने वाले चुनावी क्लास में शामिल अधिकारियों को प्रशिक्षण देने से पहले एक परीक्षा लेकर उनकी चुनावी जानकारियाँ परखी गई ताकि उसी हिसाब से उन्हें प्रशिक्षित किया जा सके। प्रशिक्षण समाप्त होने के बाद भी सभी प्रशिक्षणार्थियों को परीक्षा देकर यह बताना पड़ेगा कि उन्होंने कितना सीखा है। इसी तरह तीन तीन दिन का प्रशिक्षण कार्यक्रम शेष जिलों के चुनावी अधिकारियों के लिए 18 जून और 27 जून को भोपाल में आयोजित किया जाएगा।